नमस्ते मित्रों, आज के वीडियो में हम व्याहृति रश्मियों पर चर्चा करेंगे, जिसमें भू, भुवः, स्वः, महः, जनः, तपः और सत्यम रश्मियां सम्मिलित होती हैं। इसके अतिरिक्त दो और रश्मियों हिम और घृम पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं।
Om रश्मि के बाद उत्पन्न होने वाली रश्मियों के मुख्यतः चार प्रकार होते हैं। मूल छंद रश्मियां, प्राथमिक प्राण रश्मियां, मास और ऋतु रश्मियां, अन्य छंद और मरुत रश्मियां। पश्यंती Om रश्मि के तुरंत बाद भू रश्मि प्रकट होती है। इसके विषय में ऋषियों के प्रमाणों से यह स्पष्ट है कि मनस्तत्व में सर्वप्रथम ये ही व्याहृति रश्मि बनती है। यह रश्मि प्रजापति रूप है, क्योंकि इसके बाद अन्य रश्मियां बनती हैं। वेद चार होते हैं, पर शैली के आधार पर तीन प्रकार के माने गए हैं, ऋक, यजु और साम। तो जो ऋक संज्ञा वाली वेद की ऋचाएं होती हैं, वे भू रश्मियों की प्रधानता में उत्पन्न होती हैं। इसमें पदार्थ के कंडेंसेशन के प्रोसेस को बढ़ाने का गुण होता है। भूरश्मि अग्नि आदि अन्य पदार्थों के लिए भी चाहिए, पर पृथ्वी तत्व अर्थात मॉलिक्यूल्स और अप्रकाशित कणों की उत्पत्ति में इसकी अबंडेंस अनिवार्य होती है। यहाँ आत्मा शब्द से सूत्रात्मा वायु का ग्रहण किया जाए तो पता चलेगा कि भूरश्मि सूत्रात्मा वायु रश्मियों के बनने में विशेष सहायक होती हैं। सूत्रात्मा वायु की चर्चा हम आगे करेंगे। अब महर्षि जैमिनी के कथन का यदि सीधा-सीधा अनुवाद किया जाए तो इसका अर्थ बनता है कि प्रजापति रूप परमात्मा ने सबसे पहले भूव्याहृत अर्थात भू कहा, बोला और पृथ्वी की उत्पत्ति हो गई। यह अनुवाद तर्कशील लोगों को अवैज्ञानिक लग सकता है। आपने इस प्रकार के वचन विभिन्न संप्रदायों के ग्रंथों में सुने होंगे। महर्षि जैमिनी हजारों वर्ष पहले हुए। इस बात के पूरे चांसेस हैं कि यह वाक्य रूढ़ रूप में लोगों और अन्य मतों के संस्थापकों द्वारा भी ग्रहण किया गया हो। वास्तव में वेदों और आर्ष ग्रंथों के भाष्यों के नाम पर बिना वैज्ञानिक प्रतिभा और तर्क के जो रूढ़ अनुवाद हुए, उनसे हमारी महान वैदिक संस्कृति को बहुत चोट पहुंची। पशु बलि, मांसाहार जैसी अनेक कुप्रथाएं ह्यूमन सोसाइटी में आ गईं। फॉर एग्जाम्पल, अश्वमेध यज्ञ में अश्वमेध को घोड़े की बलि समझ लिया गया। वैदिक भौतिकी के अनुसार महर्षि जैमिनी के इस कथन की एक्चुअल मीनिंग ये है कि प्रजापति Om रश्मि ने मनस्तत्व को वाइब्रेट करके सबसे पहले भू शब्द उत्पन्न किया, जिससे सृष्टि प्रक्रिया में विस्तार हुआ। जब पृथ्वी तत्व अर्थात मॉलिक्यूल्स या पृथ्वी आदि ग्रह बन रहे थे, तब भू रश्मियों की प्रधानता थी अन्य व्याहृति रश्मियों की तुलना में। प्रजापति मनस्तत्व या Om रश्मि ने भू रश्मियों को इकट्ठा किया, उससे सूत्रात्मा वायु डेंस हुआ, पदार्थ के संघनन में तेजी आई, जिससे पृथ्वी तत्व बना। पृथ्वी तत्व क्या है, इस पर आगे पंचमहाभूत प्रकरण में डिटेल में बताएंगे।
अनुवाद और भाष्य में यह अंतर होता है। हमने पहले भी बताया था कि संस्कृत पदों के प्रकरण के आधार पर विभिन्न अर्थ होते हैं और हमें बहुत सावधानी के साथ सोच विचार कर भाष्य करना चाहिए। यह भूरश्मि अलग-अलग मंत्रों में तीन अलग-अलग रूपों में प्रकट होती है, भूस, भूर और भू। यदि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से संस्कृत व्याकरण पढ़ी जाए तो समझ में आएगा कि किसी स्पेसिफिक मंत्र में विशेष प्रकार से संधि होकर शब्द का कोई पर्टिकुलर रूप बनने का क्या कारण होता है और इसका सृष्टि पर क्या विशेष प्रभाव पड़ता है। सामान्यतः व्याकरण के अनुसार इन तीनों रूपों का अर्थ सेम माना जाएगा, पर वैज्ञानिक दृष्टि से इनमें थोड़ा अंतर होता है। आइए देखते हैं अक्षर विज्ञान, जिस पर हमने पिछले वीडियो में चर्चा करी थी, कैसे इसकी पुष्टि करता है। भूस रश्मि दूर तक प्रकट होकर विभिन्न वाइब्रेशंस के बाहर स्थित रहकर उन्हें अपने साथ जोड़ती या सक्रिय करने के लिए शक्ति प्रदान करती है। भूर रश्मि दूर तक प्रकाशित होकर विभिन्न रश्मियों के साथ बाहर से संगत होकर और उन्हें प्रकाशित करके सर्वत्र रमण कराने में सहायक है। भूह रश्मि पूर्वोक्त प्रभाव दर्शाते हुए छोटी बाधक रश्मियों को रोकते हुए क्रियाओं की हिंड्रेंस मिटाती है। भूह के पश्चात Om रश्मि की प्रेरणा से मनस्तत्व में भुवः छंद रश्मियाँ बनती हैं। इसके बारे में आर्ष ग्रंथों के वचनों से सिद्ध होता है कि यह रश्मि भूरश्मियों की विकृत रूप, प्रजा रूप हैं। जो आगे पदार्थ बनेंगे उनके संयोग वियोग के समय यह रश्मि पदार्थ को बिखेरते हुए बीच में आकाश महाभूत यानी space की उत्पत्ति में सहायक होती हैं, जिससे आगे बनने वाले पदार्थों को गति करने के लिए मार्ग मिलता है। भुवः रश्मियाँ यजुसंज्ञक रश्मियों को बनाने में मेन रोल निभाती हैं। भुवः रश्मि भी भू रश्मि के जैसे तीन रूपों में विद्यमान होती है। पूर्वोक्त अक्षर विज्ञान के अनुसार भुवस रश्मि भी दूर दूर तक प्रकट होकर अन्य रश्मियों के साथ बाहर से संगत होकर उन्हें सक्रिय करती है। इसकी गति भूस रश्मि से विपरीत और शायद थोड़ी ज्यादा होती है। भुवर रश्मि का प्रभाव भुवस के जैसा पर कुछ अधिक रमणशील होता है। भुवः रश्मि का प्रभाव भी लगभग भुवस और भुवर जैसा होता है, परंतु बाधक छोटी रश्मियों को रोकना इसका एडिशनल फीचर है। अंत में तीसरी व्याहृति स्वः छंद रश्मि प्रकट होती है। इसके विषय में ऋषियों के कथनों से स्पष्ट होता है कि कालांतर में अग्नि तत्व या तरंगाणुओं अर्थात quanta, फोटॉन आदि के निर्माण में इन रश्मियों का बड़ा रोल होता है। इसके साथ ही साम संज्ञा वाली छंद रश्मियों की उत्पत्ति में इनकी स्पेशल भूमिका होती है। इस रश्मि के लिए स्वः और सुवह दोनों शब्द मिलते हैं।
द्युलोक या स्वर्गलोक अर्थात स्वयं प्रकाशित लोकों या तारों के केंद्रीय भाग में स्वः रश्मि प्रचुर मात्रा में होती है, अन्य व्याहृति रश्मियों की अपेक्षा। आगे तारों की निर्माण प्रक्रिया में आप देखेंगे कि भले ही तारों का केंद्र पहले बन जाता हो, लेकिन उसमें नाभिकीय संलयन और अपना प्रकाश बनने की प्रक्रिया केंद्र में अंत में ही होती है। अक्षर विज्ञान के अनुसार स्वस रश्मि भू और भुवः रश्मियों को एक साथ संगत करती हुई विभिन्न छंद आदि रश्मियों को जोड़ती और शक्तिशाली बनाती हैं। स्वर रश्मि का प्रभाव भी सिमिलर पर गति कुछ अधिक होती है और स्व रश्मि भी ऐसी ही होती है, परंतु वैदिक डार्क एनर्जी को रोकने की पावर के साथ। शॉर्ट में तीनों रूपों का प्रभाव लगभग एक जैसा होता है। अलग-अलग सिचुएशन या संधियों में इनके रूप एक दूसरे में बदलते रहते हैं। इन तीनों महाव्याहृति रश्मियों को देवपत्नी भी कहा जाता है, अर्थात देव पदार्थों की रक्षिका रश्मियां। देव अर्थात प्रकाश देने वाले पदार्थ जैसे छोटे प्रकाशित कण, प्राण रश्मि आदि का रक्षण करती हैं यह तीनों। महर्षि ऐत्रेय महिदास जी के अनुसार यह व्याहृति रश्मियां सक्रिय मनस्तत्व द्वारा एक्टिवेट होकर सभी वेद ऋचाओं रूपी छंद रश्मियों के बल, गति और तेज आदि क्वालिटीज को सम्यक रूप से रेगुलेट करते हुए अग्रिम सभी पदार्थों को जोड़ती हैं, बांधती हैं। यदि ये व्याहृतियां ना हो तो इनके बिना इस सृष्टि में कुछ भी नहीं बचेगा। मित्रों, जब हम स्कूल में मैथ्स पढ़ते थे तो कुछ क्वेश्चंस में L H S is equal to R H S prove करना होता था और जब यह संगति बैठ जाती थी तो बहुत अच्छा लगता था। आप सोचिए, जब ईश्वर की वाणी वेद मंत्रों में, आर्ष ग्रंथों जैसे उपनिषदों, दर्शनों, ब्राह्मण ग्रंथों आदि में महर्षियों के वचनों में मानव संस्कृति, हिस्ट्री और सृष्टि की घटनाओं से जब तर्कपूर्ण वैज्ञानिक संगति बैठने लगे तो कितना आनंद आएगा। वैदिक भौतिकी की यही स्पेशलिटी है। परतें खुलती जाती हैं, कड़ियां जुड़ने लगती हैं, जिज्ञासा शांत होती है। वास्तविक और सार्थक रूप में हम धार्मिकता और वैज्ञानिकता की ओर बढ़ते हैं। अब आपको समझ आया होगा कि पॉपुलर गायत्री मंत्र में सबसे पहले Om भूर्भुवः स्वः के साइंटिफिक मायने क्या हैं। वैसे तो यह तीन ही प्रमुख व्याहृतियां हैं, पर आपको ध्यान होगा हमने काल तत्व को सप्तरश्मि कहा था, इसलिए प्रसंग अनुसार हम अन्य चार व्याहृतियों का भी ब्रीफ एनालिसिस करेंगे। जैसे योगेश्वर श्री Krishna जी ईश्वर उपासना के लिए संध्या करते थे, जो लोग ब्रह्म यज्ञ करते हैं उनको पता होगा कि उसमें सातों व्याहृतियां आती हैं। Om भू, Om भुवः, Om स्वः, Om महः, Om जनः, Om तपः, Om सत्यम।
संध्या मंत्रों के वैज्ञानिक अर्थ जानने के लिए जिज्ञासु लोगों को आचार्य जी की वैदिक संध्या, वैज्ञानिक, आध्यात्मिक और व्यवहारिक व्याख्या पुस्तक पढ़नी चाहिए। मह के विषय में ऋषियों के स्टेटमेंट से क्लियर है कि ये अन्य छंद रश्मियों का अन्न है। देवकणों, विजिबल मैटर के पार्टिकल्स को संगत करने में मह रश्मि की भूमिका अहम होती है। भूमिका तो भू भुआ स्व भी निभाती हैं, पर मह उनके अंदर प्रविष्ट होती है। अक्षर विज्ञान की दृष्टि से महस रश्मियाँ अन्य छंद रश्मियों को चारों ओर से घेरती, संकुचित, मापती, बांधती हैं, नहीं तो छंद रश्मि इधर उधर रिस जाएँगी। महर रश्मियाँ अन्य व्याहृति रश्मियों को व्यापक रूप से मापती और कंप्रेस करती हुई दूर दूर घूमती हैं। मह रश्मि उपर्युक्त प्रभाव के साथ बाधक रश्मियों को प्रतिबंधित करती हैं। जनह रश्मि के बारे में ऋषि कहते हैं कि इन रश्मियों की प्रेजेंस में अन्य व्याहृति रश्मियों की समृद्धता पूर्ण हो जाती है, अर्थात उनका प्रभाव चरम पर पहुंचाते हुए उनका एब्सॉर्प्शन करती हैं। अक्षर विज्ञान के अनुसार जनस रश्मि Om तथा अन्य रश्मियों के साथ मिलकर नई छंद रश्मियाँ बनाती हैं। जनर रश्मि भी जनस की जैसी पर विशेष रमणशील होती है। जनह भी जनस और जनर की जैसी पर वैदिक डार्क एनर्जी को प्रतिबंधित भी करती है। ऋषियों के अनुसार तपह रश्मियाँ मनस्तत्व से विशेष समृद्ध होती हैं, अन्य रश्मियों की क्रियाओं को अच्छी प्रकार संपादित करती हैं। ब्रह्म अर्थात मह रश्मियाँ विशेष रूप से तपह रश्मियों में प्रतिष्ठित रहती हैं। अक्षर विज्ञान के अनुसार तपस रश्मि अन्य व्याहृति रश्मियों के किनारों पर स्थित होकर उनके बाहरी भागों में व्याप्त होकर उनकी रक्षा करती हैं। तपर रश्मियाँ सेम इफ़ेक्ट के साथ विशेष सक्रिय होती हैं और तपह सेम इफ़ेक्ट के साथ बाधक रश्मियों को रोकती हैं। सातवीं तथा लास्ट व्याहृति रश्मि सत्यम के बारे में ऋषि कहते हैं कि विभिन्न प्राणापान आदि रश्मियाँ इस सत्यम रश्मि में प्रतिष्ठित होती हैं और यह बाधक हानिकारक रश्मियों को जीतने का कार्य करती हैं। अक्षर विज्ञान के अनुसार यह अन्य रश्मियों के साथ पूर्ण व्याप्त होकर उन्हें बेस देती हुई उनके बाहरी हिस्सों में स्थित होती हैं। इसके साथ ही उन्हें पूर्ण गति प्रदान करती हुई मापती हैं। इन व्याहृति रश्मियों के बाद लगभग उसी स्तर की दो अन्य छोटी छंद रश्मियाँ बनती हैं, हिम और घृम। ये रश्मियाँ दैवी गायत्री रूप होती हैं। ऋषियों के अनुसार हिम रश्मि वृषारूप अर्थात पुरुष रूप होकर विभिन्न छंद रश्मियों के मध्य स्थित होकर उन्हें बल प्रदान करती हैं। यह रश्मि वज्र रूप होकर दो छंद रश्मियों के बीच किसी अनिष्ट रश्मि को नहीं आने देती, जिससे उनका बंधन स्ट्रांग रहता है। अक्षर विज्ञान के अनुसार यह हिम रश्मि दो रश्मियों को पकड़कर संकुचित करती है, खींचती है और अलग नहीं होने देती।
घृम रश्मियों के विषय में ऋषियों का कहना है कि यह रश्मि इस सृष्टि में नाना पदार्थों को सींचती हुई घृत रूप को उत्पन्न करती हैं। वज्र तुल्य होने से यह रश्मि भी छोटे स्तर पर वैदिक डार्क एनर्जी को नष्ट और कंट्रोल करती है। ध्यान रहे, यहाँ पर पशु का अर्थ जानवर नहीं, परंतु छंद रश्मि ग्रहण करना चाहिए और घृत का अर्थ खाने वाला घी नहीं, परंतु तेज समझना चाहिए। केवल व्याकरण के आधार पर यदि दिए गए शतपथ ब्राह्मण के वचन का अनुवाद किया जाए तो अर्थ बनेगा अंतरिक्ष का रूप घृत है। घृत को खाने वाला घी समझ लिया तो क्या व्याख्या होगी इसकी? जैसा हम पहले कह रहे थे, व्याकरण के साथ वैज्ञानिक प्रतिभा, ईश्वर की साधना और निष्काम कर्म करने की पवित्र भावना चाहिए। आचार्य सायण और अन्य वेद भाष्यकार भी बहुत महान वैयाकरण थे, फिर भी वेद और आर्ष ग्रंथों को समझने में उनसे भूले हुई। आज भी यही समस्या है। भगवान Manu ने कहा था, अर्थ और कामना आसक्त व्यक्ति को धर्म अर्थात पदार्थ विद्या और अध्यात्म विद्या का ज्ञान नहीं हो सकता। हालाँकि व्याकरण आचार्यों का संस्कृत को बचाए रखने के लिए सदैव सम्मान होगा, लेकिन हमें यह सत्य भी स्वीकारना चाहिए कि केवल व्याकरण से वेदों का यथार्थ स्वरूप नहीं समझा जा सकता। दूसरी ओर मॉडर्न science वाले भी भटके हुए हैं, जो वेद और संस्कृत व्याकरण को महत्व नहीं देते, जो चेतन तत्व की सत्ता नहीं मानते, वह पूर्ण रूप से universe क्रिएशन और सृष्टि में होने वाली घटनाओं को एक्सप्लेन नहीं कर सकते। We have to bridge this gap. हमें दोनों का संगम करना होगा। या तो हम गुरुजी के जैसे मेधावी और पवित्र बनने का ट्राई करें, महर्षि Dayanand जी ने जो पाठ्यक्रम दिया था उसको फॉलो करने का प्रयास करें, हमारे महान राजाओं और ऋषियों के जैसे बनने का प्रयास करें। और दूसरा विकल्प है कि हम अपने बायसेस, अहंकार, द्वेष, जिद आदि त्याग कर एक साथ टीम बनाकर कार्य करें, एक दूसरे से सीखें। इसलिए हम आग्रह करते हैं हमारे साथ वैज्ञानिक, प्रोफेसर्स, व्याकरण के विद्वान भी जुड़ें। बहुत से विद्वान जुड़ भी रहे हैं, पर हमें इसमें तेजी लानी है। शतपथ ब्राह्मण के इस वचन का वास्तविक अर्थ है कि अंतरिक्ष अर्थात आकाश महाभूत या space में सूक्ष्म तेज या दीप्ति होती है घृम रश्मियों के कारण। हालाँकि यह खोज मॉडर्न science को भविष्य में पता चलेगी। इसी प्रकार ऐतरेय ब्राह्मण के दिए हुए वचन का अर्थ होगा, यह घृत पशु अर्थात छंद रश्मियों का तेज है, प्रकाश है।
प्रकाशयुक्त पदार्थ जैसे फोटॉन आदि में घृम् रश्मियां धारण की हुई होती हैं, जो पदार्थ से रिसती रहती हैं। अक्षर विज्ञान के अनुसार यह रश्मि विभिन्न रश्मि, कण आदि पदार्थों के ऊपर बाहरी भाग में एकाग्रता से अपनी वृष्टि करके उनमें सत्य अर्थात प्राण तत्वों का निरंतर संचरण करते हुए उन्हें व्यापक रूप से तेजस्वी बनाती हैं।
आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम प्राण रश्मियों पर चर्चा करेंगे। जय मां वेद भारती।